अगर आपको EU Small Finance Bank के अंदर इस तरीके से लिखाता है Phone Permission is mandatory to be a device for a security purpose तो कैसे आप इसे ठीक करेंगे तो वीडियो को आप पूरा end तक जरूर देखेगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा तो यहाँ पे बहुत से लोगों को इस तरीके से बताता है कि Phone Permission जो है mandatory है ठीक कैसे करना है आपको इसे और क्या करना है तो इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे जो है OK बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पे प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको Phone Permission जो है मांगी जाएगी या फिर आगे आपको जो है अगली पेज़ पर यहाँ पे इस तरीके से Allow करना है यहाँ पे मैं जैसे Allow करूंगा तो यह Phone Permission बच चली जाएगी बट यहाँ पर अगर यह Option नहीं आ रहा है Phone Permission की तो इस Case में हम क्या करेंगे इसके App Info में चले जाएँगे App के App Info में आना है App Info में जाने एक बार यहाँ पे दूसरे नंबर पर Permission की एक सेटिंग है Permission बटन है इसके उपर क्लिक करना है और यहाँ पे जो Phone की Permission है यहाँ जो जो Permission दिखा रहा है उस सभी आपको Allow करने है सभी Permission यहाँ से आपको दे देनी है जैसे आप Permission Allow कर दोगे यहाँ पे आपका जो App है वो चलना स्टार्ट हो जाएगा तो यह Process इसका अगर आपको वीडियो आप अच्छी लगते है तो Like और Subscribe भी ज़रूर कीज़ेगे